हेलो तो दोस्तों नमस्कार, मैं आज आपका अपना दोस्त के डी audio की तरफ से। तो दोस्तों जो मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में जो स्पीकर्स दिखाए थे, जो 10 इंची के मेरे स्पीकर्स थे, उनमें मैंने 155 mm का मैग्नेट लगा के मैंने वो स्पीकर असेंबल किए थे। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि उन्हें मैंने दो इंची का वॉइस कॉइल यूज़ करा था और सिवा का जो कॉन होता है, सिवा का पेपर कॉन होता है, वो मैंने उनमें यूज़ करा था। और उनको यूज़ करने के बाद मैंने अपने जो मेरे स्पीकर्स थे, कॉलम थे, वो मैंने तैयार कर लिए हैं, जो कि आपके सामने रखे हुए हैं। और स्पीकर्स कुछ इस तरह से दिखते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये एक स्पीकर का फ्रंट जो पैनल है वो इस तरह से, जिसे मैंने दो तो एयर वेंटिलेशन के लिए एयर पाइप लगा रखे हैं, प्लस आपका 450 HF मैंने यहाँ लगा रखा है, अगर आप देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों ये मेटल का फ्लेयर है इसका, ये मेटल वाला फ्लेयर मैंने यूज़ करा हुआ है, प्लास्टिक का फ्लेयर नहीं है। प्लस में इसके अंदर जो HF मैंने यूज़ करी है वो 60 वाट का D450 imported HF है दोस्तों, इंडियन HF नहीं है, इम्पोर्टेड HF है। प्लस उसके साथ मैंने आपका 450 का ही नेटवर्क प्लेट यूज़ करा हुआ है। और जो स्पीकर मैंने दोस्तों आपको दिखाया था ब्लू कलर की चेसी के अंदर मेरे जो स्पीकर्स थे वो आप इधर नीचे देख रहे हैं। तो ये दोस्तों 10 इंची में सिवा के कॉन में 2 इंची वॉइस कॉइल के अंदर 155 mm का मैग्नेट के साथ मैंने स्पीकर ही बना रखा है अपना। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ कि इनका क्या कुछ है, स्पीकर्स का क्या कुछ नहीं है। और ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये मैंने लकड़ी का जो फ्रेम होता है उस पर कपड़ा डुअल, मैंने डबल कपड़ा लगा रखा है दोस्तों, इनके ऊपर सिंगल कपड़ा नहीं है, ये डुअल कपड़ा है। मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये देखिए दोस्तों, इस पे दोस्तों ये डबल कपड़ा लगा हुआ है, एक कपड़ा मेरे हाथ में और एक ये रहा। तो ये दोस्तों डबल कपड़ा इसलिए लगाया गया है ताकि आपको स्पीकर्स में मतलब कभी हमारा ये कपड़ा फटे तो इससे एक ही कपड़ा फटे, दूसरा कपड़ा ना फटे। वैसे दोस्तों ये फटते नहीं है नॉर्मली इतनी आसानी से, क्योंकि इनको कोई छेड़खानी का इतना कोई काम नहीं होता, ये नॉर्मली इन्हीं पे लगे होते हैं। और दोस्तों इस पर कंबल नहीं है, कंबल नहीं है, इन पे पॉलिश करी गई है। देखो जैसे कि ये मेरे एक टॉप रखे हुए हैं, इन पे ये कंबल है तो इन पे कंबल नहीं है, इन पे आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल पॉलिश करी गई है। तो इन इन पे मैंने पॉलिश करा रखी है, जो बेड, जो हमारी शाइनिंग बेड वाली पॉलिश होती है वो मैंने इन पे करा रखी है, ब्लैक कलर की पॉलिश है। तो दोस्तों ये जो कॉलम है ये मेरे दोनों होली ऑफ़र पे अवेलेबल हैं। अगर किसी भी भाई को चाहिए तो मैं इनको होली ऑफ़र पे डिस्काउंट के साथ अपने कॉलम्स को देना चाहता हूँ। तो जो भी भाई चाहते हैं ऑर्डर देना तो वो मैं इनका ऑर्डर मैं पूरा कर सकता हूँ। अगर कोई और भाई भी मुझे मुझसे अपना ऑर्डर बनवाना चाहता है तो मैं वो भी इन उनका ऑर्डर बना के दे सकता हूँ। तो दोस्तों इनके साथ साथ जो amplifier होगा, ये amplifier होगा जो कि आप देख सकते हैं JVC का amplifier है, मॉडल नंबर A K one ten stereo integrated amplifier है भाइयों।
Made in Japan amplifier है, आप इसको ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। जेवीसी का amplifier है, मॉडल नंबर मैंने यहाँ डाल दिया है, आप कंप्लीट इस amplifier को अपने गूगल पे सर्च कर सकते हैं। इसमें दोस्तों ब्लूटूथ कार्ड नहीं आता, ये खाली ओनली ऑक्स से चल सकता है, ट्यूनर चला सकते हैं आप इसमें, या फिर क्या कहते हैं आपके फोनो होता है जो ग्रामोफोनो, वो यूज़ कर सकते हैं। बाकी ऑक्स के लिए मैंने दोस्तों इसमें एक छोटा सा कार्ड अपना ये बना रखा है, जिसमें मैंने केबल पीछे लगा के अपने amplifier में कनेक्ट कर रखी है। मैं इससे चला लेता हूँ, इसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी यहाँ आपका स्पीकर के लिए आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, स्पीकर ऑन ऑफ के लिए, ये आपका बेस के लिए हो जाता है, ये इस तरह से आपका काम करता है। और ये आपका जो ट्रेबल है उसके लिए हो जाता है। ये बैलेंस का दोस्तों यहाँ से हटा हुआ है, टूटा पड़ा है, बट ये सेंटर में है तो इसको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। ये दोनों स्पीकर यहाँ से आप ऑटोमेटिकली रन कर लेता है। और ये आपका लाउडनेस ऑन ऑफ के लिए है। ऑटो कट रिले सिस्टम दोस्तों इसके अंदर है कि आपके स्पीकर में कोई भी प्रॉब्लम आती है, कुछ भी तरह की, किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत आती है, तो ये अपने आप ऑटो रिले कट हो जाता है। इसके अंदर रिले लगी हुई है। और ये एक्चुअली दोस्तों मॉसफेट हैं, चार मॉसफेट के अंदर बना हुआ amplifier है। बहुत ही शानदार इसकी क्वालिटी है, मैं आपको पहले से बता देता हूँ, क्योंकि मेड इन जापान है, इंडियन amplifier नहीं है, इंपोर्टेड amplifier है, तो इसकी क्वालिटी भी उसी हिसाब से है। और बाकी दोस्तों मैं छोटे मोटी आपको इसकी और जानकारी दे देता हूँ, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, इनके अंदर दोस्तों मैंने अपने JBL के हैंडल्स यूज़ करे हुए हैं। सारे जो मेरे ये दोनों टॉप हैं, इनमें मैंने दोस्तों JBL के हैंडल यूज़ करे हुए हैं। और JBL के हैंडल मैंने दोस्तों इनको कैरी करने के लिए लगाए हुए हैं, जिससे कि आप इनको इजीली पकड़ सके। और इनके पीछे दोस्तों मैंने बैक प्लेट में यूज़ करा हुआ है, जो कि आपके पंद्रह इंची अठारह इंची के जो बेस आते हैं, स्पीकर्स आते हैं, टॉप आते हैं, monitor आते हैं, उनमें जो बैक प्लेट यूज़ होती है, स्पीक ऑन का सिस्टम इनमें यूज़ करा गया है। अगर मैं आपको दिखा सकूँ तो यहाँ से आप पीछे की साइड देख सकते हैं, ये देखिए। बाकी दोस्तों मैं आपको एक छोटा छोटा सा अगर ओवरलुक दे पाऊँ तो ये देखिए, ये दोस्तों इसके अंदर मॉसफेट amplifier के अंदर लगे हुए हैं। चार मॉसफेट के अंदर दोस्तों ये amplifier आपको मिल जाता है। बाकी दोस्तों इनके अंदर मैंने वो बता दिया कि आपको इसके अंदर मैंने पीछे कोई तार का कनेक्शन नहीं करा है, कोई तार का झमेला नहीं है, आपको सीधे स्पीक ऑन लगाने हैं और अपने स्टार्ट करने हैं। अगर आप ये amplifier भी नहीं लेना चाहते तो आप इसके लिए 500 वाट का amplifier यूज़ कर सकते हैं इन दोनों कॉलमों के लिए, 400 वाट यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों। ये जो नॉर्मली 10 इंची मैंने यूज़ करा हुआ है, ये आपके जो मिड सॉरी लाइनर के जो स्पीकर्स होते हैं मिड बेस के लिए, वो स्पीकर मैंने बनाए हुए हैं, क्योंकि इनमें मैंने कॉपर का कॉइल डाला हुआ है और सी सी डब्ल्यू का कॉइल नहीं डाला, क्योंकि सी सी डब्ल्यू कॉइल में दोस्तों आपको क्या होता है कि आपको मिड की फ्रिक्वेंसी मिल जाती है और ट्विटर की फ्रिक्वेंसी मिल जाती है, तो बट मुझे वो नहीं चाहिए थी।
मेरा पर्पस था कि मुझे बेस चाहिए और नॉर्मली जो दस इंची के लोग स्पीकर यूज़ करते हैं वो बूफर आते हैं, एक सौ पैंतीस एम एम मैग्नेट होती है ज़्यादा से ज़्यादा, उसमें और नहीं होती। बाकी मैंने एक सौ पचपन एम एम की मैग्नेट लगाई हुई है, जिस भी भाई को बिलीव ना हो वो भाई मेरी लास्ट वाली वीडियो को जाके चेक कर ले। मैंने उसमें पूरी अपनी वीडियो डाल रखी है कि कौन सा मैग्नेट मैं उसमें यूज़ करूँगा और कौन सी चेसी यूज़ करी हुई है मैंने। तो चेसी आपको यहीं से दिख रही होगी दोस्तों, ब्लू कलर की है और ये एल्युमिनियम डाईकास्ट की चेसी है, लोहे की चेसी नहीं है। फिर मैं बता देता हूँ, पुश टर्मिनल्स इसके अंदर लगे हुए हैं स्पीकर के अंदर, आपको कुछ नहीं करना, कोई सोल्डरिंग का झंझट नहीं है दोस्तों। अगर कभी भी आपका स्पीकर ख़राब होता है तो स्पीकर निकाल के आप सीधा आपको इसको रिकॉन करा के एज इट इज़ इसमें लगा देना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और कैबिनेट के बारे में मैं बता देता हूँ दोस्तों, ये जो कैबिनेट है इसकी हाइट दो फुट की है और इसकी जो डेप्थ है पीछे तक की दोस्तों, जो डेप्थ है वो मेरी सत्रह इंच की है। सत्रह इंच की मैंने डेप्थ रखी हुई है, डेप्थ रखी हुई है इसकी। और जो कि मेरे ये अट्ठा बारह इंच के जो आप टॉप देख रहे हैं दोस्तों, इनकी जो मैंने डेप्थ रखी हुई है वो आपकी अट्ठारह इंच की है। ये बारह इंची में अट्ठारह इंच है और ये जो मेरी दस इंची है इनमें मेरी सत्रह इंच की डेप्थ है इसकी। और आपका जो फ्रंट है दोस्तों वो पंद्रह इंच का है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको जो बेस है वो बिल्कुल अच्छी घूम के मिलेगी, कोई परेशानी वाली बात कैसी नहीं है। और इनके अंदर दोस्तों मैंने सपोर्ट भी लगा रखी है, कभी हमारी बॉडी टेढ़ी मेढ़ी नहीं हो सकती किसी भी तरह से। और जो भी दोस्तों इसके अंदर मैंने प्लाई यूज़ करी गई है वो प्लाई है आपकी पंद्रह एम एम की प्लाई बोर्ड है दोस्तों, वो कोई गत्ते वाली प्लाई नहीं है, प्लाई बोर्ड है जो पंद्रह एम एम का प्लाई मैंने इसमें यूज़ करा हुआ, I S I की प्लाई यूज़ करी हुई है। कोई भी किसी भी तरह से कैबिनेट में प्रॉब्लम नहीं आने वाली दोस्तों, मैं फिर से आपको बता देता हूँ। और भाइयों ये होली तक, होली से पहले पहले ये ऑफ़र अवेलेबल है। आज आपका सात तारीख है और ये जो ऑफ़र होगा वो मेरा बारह तक अवेलेबल होगा, उसके बाद ये ऑफ़र नहीं रहेगा। और इसका प्राइस मैं दोस्तों आपको मैं अपना व्हाट्सअप नंबर है वो शेयर कर दूंगा, वहाँ पे आप इसका मेरे से प्राइस जान सकते हैं, विद डिस्काउंट जान सकते हैं और विदाउट डिस्काउंट भी इसका प्राइस जान सकते हैं। इसका जो डिस्काउंट जो दोस्तों इसका मैं इसमें मैं डिस्काउंट दूंगा वो दो हज़ार से आपको पंद्रह से पंद्रह सौ से लेकर और नॉर्मली पच्चीस सौ तक मैं इसके अंदर जो आपको डिस्काउंट वो देने वाला हूँ इस कंप्लीट सेट के अंदर। अगर आप मेरे से कंप्लीट सेट लेते हैं amplifier और ये कॉलम। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। बाकी अगर आप अच्छे अच्छे कमेंट करेंगे, के डी audio चैनल को सपोर्ट करेंगे तो मैं इसकी जो साउंड टेस्टिंग होगी बहुत जल्दी इसी amplifier के साथ लेके आने वाला हूँ। बहुत शानदार साउंड क्वालिटी है दोस्तों। आप वीडियो के साथ और मेरे चैनल के साथ प्लीज़ बने रहें और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि मैंने दोस्तों इससे पहले भी इसी इन्हीं की वीडियो अपलोड करी थी, बट वो किसी भी वजह से यूट्यूब पे अपलोड नहीं हो पाई थी।
तो मैंने दोबारा ये वीडियो बनाई है दोस्तों तो मैं आपको बता देता हूँ कि ऑफ़र सिर्फ बारह तेरह बारह तेरह तारीख तक ही अवेलेबल रहेगा, क्योंकि ये दोस्तों कल ही बन के तैयार हुए हैं और मैं इनको सेलिंग पे निकाल रहा हूँ, क्योंकि मेरा काम ही यही है कि बना के और सेल करना ऑर्डर के लिए। तो वैसे तो ये दोस्तों मेरे खुद के लिए पर्सनल यूज़ में रखता हूँ, बट होली का ऑफ़र था, होली आ रही है, तो इस वजह से मैंने इनको सेलिंग के लिए निकाल रखा है। सेलिंग के लिए मैंने इनका जो ऑफ़र है वो स्टार्ट कर दिया है। तो जिस भी भाई को चाहिए वो मेरे से कांटेक्ट कर सकता है। व्हाट्सअप नंबर मैं अपना नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाइयों। तो थैंक यू सो मच दोस्तों के डी ऑडियो चैनल के साथ बने रहने के लिए, और प्लीज़ के डी ऑडियो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू दोस्तों।